तो दोस्तों अगर आप money view एप्लीकेशन से Loan लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैंने इस वीडियो में money view एप्लीकेशन से Loan लिया हुआ है, ठीक है। तो कितना मुझे Loan मिला है और कितने दिनों के लिए मिला है, कितना Loan मेरे बैंक अकाउंट में डिस्बर्स किया गया है और कितना इंटरेस्ट लगने वाला है, सारी जानकारी मैं अपने इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ बताऊंगा। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, money view एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ठीक है फ्रेंड। तो चलिए हम money view एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि money view की जो कंपनी है उन्होंने मुझे पाँच हज़ार रुपये का Loan दिया है, ठीक है। अब पाँच हज़ार के Loan पर मुझे बैंक में कितना रिसीव हुआ है और कितने मंथ के लिए मिला हुआ है Loan, वो भी मैं आपको बताऊंगा। बस वीडियो में आप बने रहिए ताकि Loan लेने से पहले आप डिसाइड कर सको कि एप्लीकेशन रियल है कि फेक है और एप्लीकेशन से Loan लेना सही है या फिर गलत है, ठीक है। मैं भी अपना ओपिनियन आपको शेयर जरूर करूंगा, ठीक है। सो फ्रेंड यहाँ पर देखो पाँच हज़ार रुपये का Loan है, हम यहाँ पर व्यू डिटेल पर क्लिक करते हैं। सो गाइस यहाँ पर देखो पहली इंस्टॉलमेंट हमारी कटेगी पाँच जून और छः महीना छः दो हज़ार बाईस को, ठीक है, जो कि होगी सत्रह सौ अड़सठ रुपये की। ये हमारी पहली इंस्टॉलमेंट होगी। व्यू ऑल ट्रांजैक्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख लो पहली इंस्टॉलमेंट है वो है सत्रह सौ अड़सठ रुपये की, दूसरी इंस्टॉलमेंट है वो भी सत्रह सौ अड़सठ रुपये की और तीसरी इंस्टॉलमेंट है वो सत्रह सौ बत्तीस रुपये की। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर दोस्तों हम मैं बता दूँ कि तीन महीने के लिए मुझे Loan मिला है, ठीक है, तीन महीने के लिए मुझे Loan मिला है और ये ऑटो डेबिट से दोस्तों, और ईएमआई हमारी ऑटो डेबिट कट जाएगी बैंक अकाउंट से। हमको जो है रीपेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि अपने आप बैंक में कट जाएगा पैसा। अगर मेरे बैंक में पैसा होगा तो ये पाँच तारीख को ऑटोमेटिकली जो है काट लेगी, ठीक है। अब चलिए हम बताते हैं कि money view se loan लिया तो पाँच हज़ार Loan पर कितना बैंक अकाउंट में आया है वो भी मैं आपको दिखा देता हूं, ताकि आप Loan लेने से पहले डिसाइड कर सको, ठीक है। तो चलिए इसके लिए दोस्तों मैं मेल अपना ओपन करता हूं, क्योंकि सारी जानकारी मेल पे ही आती है money view की। चलिए हम ऊपर की स्क्रॉल करते हैं। तो मैंने जब Loan के लिए अप्लाई किया था तो मैं दिखाता हूं कि मुझे कितना Loan डिसबर्स किया गया बैंक अकाउंट में, वो मैं आपको दिखाने वाला हूं। थोड़ा सा वेट करना है फ्रेंड। सो गाइज ये है क्या, देखते हैं, ये भी नहीं है। तो फ्रेंड अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि money view ने मुझे कितना Loan दिया है। देखो ये रहा दोस्तों एप्लीकेशन नंबर, ठीक है। अब यहाँ पर आप ऊपर के स्क्रॉल करें करेंगे तो देखो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि पाँच हज़ार रुपये मेरा Loan था, डिसबर्स किया गया है छियालीस सौ सत्रह रुपये, ठीक है, और तीन महीने के लिए है, रेट ऑफ इंटरेस्ट छत्तीस, और यहाँ पर दोस्तों सत्रह सौ अड़सठ रुपये की हमारी पहली इंस्टॉलमेंट होने वाली है।
अब दोस्तों पाँच हज़ार रुपये पे छियालीस सौ सत्रह रुपये डिस्बर्स किए गए, तो यहाँ पर कितना processing fees, GST fees, agreement fees में कितना पैसा लग गया वो मैं आपको दिखाऊंगा, कैलकुलेटर में ले चलता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों मैं पाँच सौ पाँच हज़ार रुपये माइनस छियालीस सौ सत्रह करूँगा तो तीन सौ तिरासी रुपये और जो है हमारा एग्रीमेंट फ़ीस और जीएसटी फीस एंड यहाँ पर प्रोसेसिंग फ़ीस में कट गया, ठीक है। अब यहाँ पर जो ईएमआई है हमारी फर्स्ट ईएमआई सत्रह सौ अड़सठ रुपये की है और प्लस सत्रह सौ अड़सठ रुपये प्लस सॉरी सत्रह सौ अड़सठ रुपये प्लस और सत्रह सौ बत्तीस रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर टोटली मुझे रीपेमेंट करना होगा बावन सौ अड़सठ रुपये, ठीक है। सो गाइस यहाँ पर दो सौ अड़सठ रुपये ज़्यादा लग रहे हैं, ठीक है। तो अभी कितना मुझे यहाँ पर लॉस हो चुका वो मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आप Loan लेने से पहले डिसाइड कर सको। तीन सौ तिरासी रुपये तो मेरे वहाँ पर कट गए थे और प्लस दो सौ अड़सठ रुपये ये हो गए, तो कुल मिलाकर दोस्तों तीन महीने में मुझे छः सौ इक्यावन रुपये का लॉस हो रहा है, ठीक है। अब छः सौ इक्यानवे रुपये का लॉस हो रहा है तो अब आप छः सौ इक्यावन रुपये में आप निकाल सकते हैं कि एक महीने का कितना यहाँ पर चार्ज लगा, ठीक है। मतलब ये सब कुछ जोड़ करके तो यहाँ पर तीन महीने के लिए है दोस्तों, तो यहाँ पर छः सौ अड़सठ भागे तीन करेंगे तो दो सौ नौ रुपया करीबन एक महीने में मुझे लग रहा है, ठीक है। अब दो सौ नौ रुपये एक महीने में लग रहा है तो इसमें हम अब ब्याज निकालेंगे कि डेली का इंटरेस्ट है वो कितना बन रहा है, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों हम दो सौ नौ भागे और यहाँ पर तीस करेंगे तो यहाँ पर छः पॉइंट नाइन्टी सिक्स रुपया जो है वो हमारा डेली का जा रहा है, ठीक है। सो फ्रेंड इस प्रकार के माध्यम से आप यहाँ पर कैलकुलेट करके अपने पैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। सो गाइस मैं आपको ओपिनियन करूँगा कि वैसे तो जो है बहुत सारी एप्लीकेशन है जो कि Loan प्रोवाइड करती है, बट money view जो कंपनी है बहुत ही कम इंटरेस्ट लेती है और Loan प्रोवाइड करती है और मुझे काफ़ी बेस्ट लगी क्योंकि मैंने काफ़ी एप्लीकेशनों से Loan लिया। मैंने कई एप्लीकेशनों से पाँच हज़ार का Loan लिया तो वहाँ पर दोस्तों मुझे जो है पैंतीस सौ रुपये ही मिले, कहीं किसी किसी में तो दो हज़ार ही रुपये मिले। तो ऑलमोस्ट एप्लीकेशन सही है और अच्छा काम भी कर रही है। सो गाइस और इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, फ्रेंड को शेयर कर सकते हैं और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट एक और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक।